एक तरफ गाजा के रफा में हमास के खिलाव बहुत बड़ी जंग शुरू हो चुकी है तो वहीं दूसरी तरफ उत्री इसराइल बॉर्डर पर IDF हिजबुला की काट नहीं निकाल पा रहा है। हिजबुला लगातार इसराइली सेन चौकियों उसके टैंक और जासुसी उपकरणों पर मिसाइल ड्रोन और रॉकेट अटैक कर रहा है। जिसकी वज़े से इसराइल को अर्बो डॉलर की चपत तो लग रही है साथ ही उसने अपने कई सेनिकों को भी खो दिया है। और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने एक बार फिर इसराइली सेना को चारों तरफ से घेर कर सिलसिलेवार तरीके से कई हमले किये हैं। जिसकी वज़े से आयन दोम की बैटरीस को भारी नुकसान हुआ है। और इसके एक घंटे बाद हिजबुला ने फिर से AI सुमका मिलिटरी साइट पर IDF पर एक और हमला कर दिया। हिजबुला का कहना है कि ये इलाका कबजे वाले लेबनान के कफार चौबा हिल्स का है और इस हमले के बाद हिजबुला ने बड़ी ही सूजबूच के साथ इसराइली सैनिकों पर एक और बड़ा हमला कर दिया। दरसल ये हमला उन सैनिकों पर हुआ जो नफ्ताली बैरेक्स में आयन डोम की बैटरी को चेक करने के लिए आये थे जो हिजबुला के हमलों में शाती ग्रस्त हुई थी। हिजबुला के मताबिक उसने यहां IDF के जवानों पर एंटी टैंक गाइड़ेड मिसायल से सीधा हम हमला किया है जिसमें कई इसराइली सैनिक या तो मारे गए हैं या फिर खायल हुए हैं। तनादन गोले फायर कर दिये थे। वही मेतुला सेटलमेंट में हिजबुला ने दो बिल्डिंग पर एर स्ट्राइक की जिनका इस्तमाल इसराइली सैनिको द्वारा किया जा रहा था। हिजबुला का कहना है कि उसके लड़ाकों ने इस हमले के साथ ही मनारा सेटलमेंट मे एक बिल्डिंग को तबाह कर दिया। इस बिल्डिंग का इस्तमाल इसराइली सैनिको हिजबुला के खिलाब चासुसी में कर रहे थे और इसको लेकर हिजबुला का कहना है कि इस बिल्डिंग पर उसका हमला एकदम सटीक हुआ है जिसमें ये इमारत पूरी तरह से नश्ट हो गई है लेकिन इन हमलों के बीच बड़ा सवाल यह है कि जिस आक्रमक्ता के साथ हिजबुला उत्री इसरायल पर हमला कर रहा है उसे देखते हुए ऐसा लगता है कि उत्री इसरायल का शायद ही कोई ऐसा इलाका बचा हो जहां पर हिजबुला ने हमले ना किये हो और हिजबुला ने इन हमलों के बीच आईडियफ रफा में अपने मकसद में काम्याब हो पाएगी या नहीं यह भी अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि हिजबुला से निपटने के लिए इसरायल को अपनी सैने ताकत को दो फ्रंट में बाटना होगा पहली रफ क्योंकि है क्योंकि है क्योंकि है।